Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं बनाने वाली हूँ पार्ले जी बिस्किट से बहुत ही सुपर सॉफ्ट और स्पंजी केक। तो फ्रेंड्स, ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार सी है और बहुत ही कम समय में बनके तैयार हो जाती है। तो चलिए हम रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, पार्ले जी बिस्किट से केक बनाने के लिए मैंने लिए हैं ये तीन packet Parle-G biscuit और इन्हें हम अच्छे से प्लेट में निकाल लेते हैं और निकालने के बाद में इन्हें हम तोड़ लेते हैं। तो तोड़ने से क्या होगा, ये आसानी से हमारे मिक्सर में ग्राइंड हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इन टूटे हुए बिस्किट्स को हम ग्राइंडिंग जार में ट्रांसफ़र करेंगे और इसमें हम तीन टेबल स्पून चीनी डालेंगे। तो बिस्किट बहुत मीठा होता है, इसलिए चीनी ज़्यादा ना डालें और इसे एक बारीक पाउडर बना लें। अब ये देखिए, एक कप दूध मैंने लिया है और थोड़ा-थोड़ा दूध डालकर हम इसे इस तरह से फेंटते हुए बैटर बनाएंगे। तो दूध एक साथ हम नहीं डालेंगे क्योंकि एक साथ दूध डालने से इसमें लम्स आने का डर रहता है, इसलिए हम इसमें थोड़ा-थोड़ा ही दूध डालकर इसे फेंट लेंगे। और ये देखिए, इसे हमने अच्छे से फेंट लिया है। और ये देखिए, हमारा जो इसमें अभी दूध बचा हुआ है तो इस दूध को भी हम इसमें डाल देंगे और फिर से अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो जितना दूध था एक कप मैंने पूरा डाल दिया है और इसे अच्छे से हमने फेंट लिया है। और ये देखिए, ऐसी कंसिस्टेंसी का हमें बैटर चाहिए। तो अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच Oil, जिससे हमारा केक बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। और ये हमारी होममेड टूटी फ्रूटी है, तो इसे भी हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद में ये देखिए, मेरे पास है आधा चम्मच Baking Powder, तो इसे भी हम डाल देंगे। इससे हमारा केक बहुत ही स्पंजी बनेगा। तो ये देखिए, इसे डालने के बाद में एक डायरेक्शन में आप इसे फेंट लें। अब हम एक केक टिन लेंगे और उसे हम Oil से ग्रीस कर लेंगे। इस पर थोड़ा सा हम मैदा डस्ट कर लेंगे। इसके बाद जो हमारा जो बैटर है इसे हम इसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे। अगर आपके पास केक टिन ना हो तो आप स्टील का ही कोई बोल ले लें या कोई टिफ़िन ले लें और उसमें इसे आप ट्रांसफ़र करके बना लें। अब हम थोड़ी सी टूटी फ्रूटी लेंगे और उसमें मैदा डस्ट करेंगे और इसके ऊपर गार्निशिंग कर देंगे। आप चाहें तो ड्राई फ्रूट से भी इसकी गार्निशिंग कर देंगे तो वो भी बहुत अच्छा लगेगा। और अब हम कुकर को प्रीहीट होने के लिए पहले से मैंने रख दिया था। तो ये देखिए, ढक्कन जो है कुकर का, इसकी हमने विसल निकाल दी है। अब हम कुकर में स्टैंड डालेंगे और उसके अंदर बहुत ही आराम से केक टिन डाल देंगे क्योंकि कुकर गर्म है। अब इसमें हम ढक्कन लगा देंगे और 15 से 20 मिनट के लिए धीमी आंच पे इसे हम पकने देंगे। तो ये देखिए, 15 से 20 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे चेक कर लेते हैं। तो आप कोई चाकू से या किसी स्टिक से आप डालकर चेक कर ले। तो ये देखिए, बिल्कुल क्लीन निकल रही है। इसका मतलब हमारा केक अच्छे से हो चुका है। इसे हम ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद में इसे हम इस तरह से डीमोल्ड कर लेंगे। थोड़ा सा टैप करेंगे ताकि ये आसानी से निकल आए। और ये देखिए, इसके बाद हम इसे निकालते हैं तो हमारा केक बहुत ही अच्छा पक चुका है। और ये देखिए, इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आया है और ये बिल्कुल भी नहीं चिपका है। तो मैं आपको पास से दिखाती हूँ कितना ही ये स्पंजी और कितना सॉफ्ट बना हुआ है। तो ये देखिए, अब इसे हम आहिस्ते से पलट लेते हैं। ये लीजिए और हमारा केक बिल्कुल रेडी है। तो अब हम इसे कट कर लेते हैं। मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए इसमें क्रैक्स भी आए हैं, ये पहचान है हमारा केक बहुत अच्छा बना हुआ है। तो ये लीजिए इसे हम कट कर लेते हैं इस तरह से। तो हमारा केक बहुत ही स्पंजी बना हुआ है। देखने से ही पता चल रहा है फ्रेंड्स कि बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी बना हुआ है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से हमारा केक ये बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए बहुत ही स्पंजी और बहुत ही सॉफ्ट केक हमारा बन करके तैयार हुआ है फ्रेंड्स। तो आप भी इसे एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें, आपको खाकर इसे बहुत ही मज़ा आ जाएगा। तो ये देखिए, तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.